दोस्तो क्या आपके घुटनों में गैप की समस्या है या आपके घुटनों का ग्रीस खतम हो गया है या आपके जोडों में घुटनों में या सरीर में कहीं भी दर्द रहता है तो दोस्तो आज की इस वीडियो को आप ध्यान से देखें क्योंकि आज की इस वीडियो में हम ऐसी चीज के सेवन की विदी के बारे में बताएंगे, यदि आप इसका सेवन हमारे द्वारा बताएंगे विदी से करेंगे, तो घुटनों की ग्रीस तेजी से बनने लगेगी, और चाहे आपका घुटनों का दर्द कितना भी पुराने से पुराना हो, दोस्तों वो भी बिल कुल जड़ से खतम हो जाएगा, और इस नुस्खे का आसर भी आपको पहले ही दिन से दिखाई देगा, इतना चमतकारी और इतना कारगर नुस्खा है ये, सबसे पहले हमें ये जानना जरूरी है, कि हमें जोडों के घुटनों के दर्द की समस्या क्यों होती हैं, हमारे ऐसे हमारी उमर बढ़ने लगती हैं, तो ये समस्याएं आम बात हैं, यदि आपकी भी उमर 60-65 साल से अधिक हैं, तो ये समस्याएं आम बात हैं, लेकिन यदि आपको यही समस्याएं 30 या 35 साल की उमर में 20 या 25 साल की उमर में दिखाई दें, तो आप इनको बिलकुल हलके म मत लीजी तो इनका region दूसरा होस्कता है या तो आपके सरीर में calcium की कमी हो या आपके सरीर में vitamin D और vitamin E की कमी हो या vitamin C की कमी हो या दोस्तों आप junk food का अधिक सेवन करते हो या फिर आप खाना एनिमित समय पर खाते हो या फिर आप खाना अधिक मातरा में खाते हो या आपका weight बहुत अधिक हो इन सब कारणों से ये समस्याइं आती है या आपको खुटनों पर किसी तरह के चोट लग गई हो इन सब के कारण ये समस्याइं आती है और यदि इन सब में से किसी भी कारण से आपको ये समस्याइं है तो आज के जो नुस्खे हम आपको बताएंगे उनके सेवन से आपकी यह समस्चाएं बिलकुल दूर हो जाएंगे दोस्तों सबसे पहले तो आपको वाकिंग जरूर करने चाहिए आप वाकिंग को अपने डेली लाइव में डालीजिए क्योंकि इसे जोडों का दर्द या खुटनों का दर्द होने की समस्चाएं 50% तक कम हो जाती है और 50% असर आएगा हमारे इन नुस्खों का तो सबसे पहले यदि आपको ये समस्चाएं हैं तब आपको वालनेट को अखरोट को अपने जीवन में सामेल कर लेना चाहिए अखरोट लेनी है क्योंकि जो ये अखरोट की गिरी होती है जब ये लंबे समय तक पड़े रहती है तो इसके अंदर से तेल सूख जाता है और आजकल मार्केट में दो कदड़ी भी बहुत है तेल निकले हुए अखरोट की गिरी भी आती है उसको लेने से आपको कोई फाइदा नहीं होता इसलिए आपको सैल वाले अख्रोट ही लेने हैं और अख्रोट को सेवन करने का भी एक तरीका है आपने दोस्तों अख्रोट की तीन से चार गिरी लेकर रात भर के लिए पाने में भीगो कर रखा रहने दिन है और सुबह खाली पेट उन भीगे हुए अख्रोट के दानों को आपने चबा चबा कर खाना है, ये हो गया इसका बैस तरीका, अब जानते हैं दूसरे नुस्खे के बारे में, दोस्तों यदि आपको घुटनों में गैब की समस्या है, या लूबरिकेसन के समस्या है, तब आप हर सिंगार का काड़ा जरूर बीचे, पारिजात का काड़ा ज पर आपकी घुटनों के दर्दिया घुटनों के लूबरिकेसन के समस्या के लिए बहुत अधिक कारगर है दोस्तों, आपने हर सिंगार के पत्तों के काड़े का जिसकी लुगदी का सेवन करना है, अब आती है तीसरी बात, आपने कोकोनट वाटर का सेवन जरूर करना है, जब भी आपको पोसिबल हो तो आपको कोकोनट वाटर का सेवन कीजी, इससे आपको जीवन में कभी भी घुटनों में घुरीज की समस्या नहीं आएगी, कैल्सियम की कमी नहीं होगी, अब जानते हैं उस नुस्खे के बारे में, कि आपने गुड के साथ कौन सी चीज खान कीजी, या आप तिल गुड के लड़ू बनाकर एक लड़ू का हरो सेवन कीजी, दोस्तों इससे जो फाइदा आपको मिलेगा ना, वो कोई भी नुस्खा नहीं दे सकता, या तो आप गुड के साथ ऐसे ही एक चमच तिलों को हलका सेकर उसको पर तिल को खाली नहीं होसता, और उपर से गुड चबा लें, या आप तिल गुड के लड़ू खाएंगे तो और भी अधिक फाइदा मिलेगा, तो दोस्तों आप भी गुड के साथ तिल का सेवन कीजी, और अपने सरीर को निरोगी बनाएए, और अपने सरीर की इस कैल्सियम के कमी का इलाज कीजी, घु लाइक और सेर जरूर कीजी, इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजी, और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बैल का इकॉन है उसको भी दबा दीजी ताकि आपको हमारी सबी आने वाले वीडियो की नोटिपकेशन आते रहे, धन्यवादोस्तों.